स्वागत दोस्तों मैं शिवानी में आप सब का स्वागत है आज मैं बनानी जा रही हूँ गौजा एक गूड का गौजा है तो चलिए गौजा बनाने के लिए क्या क्या चाहिए देखते हैं चाहिए मैदा पाव किलो मैदा है स्वादोनुसर नमक और गूड और यह बेलने के लिए मैदा रखा है और तेल में कड़ाई में गरम दे दिया है तो चलिए तयारी शुरू करते हैं पहले हम देंगे दो चममस तेल देना है मुझे ज़िए दो चममस तेल दिया है स्वादोनुसर नमक दिया हुआ है अभी इसको अच्छा तरा मीक्स करना है मुझे आटा में मौयं बडाबर हुआ कि नहीं आपको कैसे पता चलेगा देखिए देखिए आटा ऐसा डो तैयर ह पानी नहीं दिया अभी तक लेकिन ऐसा देखिए डो तयर हो रहा है इसके मतलब मेरा माय में बड़ा बर है तो आभी मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी देंगे पानी ज्यादा नहीं होना चाहिए चलिए पानी देके गुंते हैं आटा मेरा आटा तयर हो गया है अच्छा अभी देखिए ऐसा बेला है फुड़ा मोटा बेलना है और साइट से में काट लिया है मेरा पास काटर है अगर काटर नहीं रहेगा तो आप लोग चक्कु से काट सकते हैं ऐसा मुझे सारे काटना है आप लेखिए एक दम गैस कम रखिएगा फ्राइ करने के टाइम सारे फ्राइ हो गया मैं पाव किलो का बनाया है लेकिन मुझे आधा गंट लगा फ्राइ करने के लिए देखिए ऐसा अंदर से फ्राइ होना चाहिए अभी मैं गूर का साचनी बनाएंगे कड़ाई गरम हो गया है यहाँ पर पाव किलो गूर है मैंने दे दिया है चार चम में पानी देना है तीन तर का साचनी बनाना है मुझे गूर हो गया है देखिए अगर किसी को ऐसा समझ में नहीं आएगा तीन तर बनाना है तो ऐसा उठा के आप ऐसा पानी में दालिएगा देखिएगा अभी पानी के अंदर भी गूर जमा हो गया है तो इसके मतलब मेरा गूर पूरा पया है रेडी है अभी हम जो बना के रखता है यह गौजा अभी गूर के अंदर डालेंगे चलिए डाल दिया है पूरा जब तक थोड़ा कड़क नहीं हो जाएगा हमको गूर में ऐसा इसको हिलाना है अभी पूरा मिलाना है अच्छा तड़ा गूर को देखिए अभी ठंडा होने लगे है यह गूर अभी हम दो मिनीट बाद गैस बन करतेंगे इसको एक एक अलग अलग करना है जॉइंट नहीं होना चाहिए एक मिनीट के अंदर ठंडा हो जाएगा तब तक चलाते रहिएगा न तो सब जॉइंट हो जाएगा गजा त्यार है अगर आप लोग को यह वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए कॉमंड कीजिए बनाईए खाईए खिलाईए Thank you